Hey guys welcome back to the channel super sonic कैसे हैं आप सभी? I hope so आप बहुत ही ज़्यादा बढ़िया होंगे। लास्ट मैंने वीडियो बनाया था आप लोगों की डिमांड पे कि भाई Tata sumo के एक्सीडेंट्स दिखाओ। तो अगर आपको वो वीडियो देखनी है तो लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आज हम लोग बात करने वाले हैं, आप लोगों की काफ़ी ज़्यादा हाईली डिमांड आ रही थी कि भाई HELICOPTER क्रैशेस के ऊपर वीडियो बनाओ तो फाइनली मैं आप लोगों के लिए लेकर के आ गया हूँ। बाकी अगर आपको किसी टॉपिक पे वीडियो चाहिए तो INSTAGRAM पे डीएम ज़रूर कर देना, मैं पूरी कोशिश करूँगा आप लोगों के लिए वीडियो बनाने की। और आप में से कितने लोगों ने ज़िंदगी में कभी HELICOPTER में सफ़र किया है या नहीं किया है, आप मुझे ज़रूर बताना। मैंने तो कभी भी HELICOPTER का एक्सपीरियंस नहीं किया, बट आने वाले टाइम में ज़रूर करने की कोशिश करेंगे। अब HELICOPTER एक ऐसी चीज़ है भाई जिसको आप लोग कहीं से भी टेक ऑफ कर सकते हो और कहीं पर भी लैंड करा सकते हो, जो कि काफ़ी ज़्यादा ईजी रहता है। अगर कोई क्रिटिकल कंडीशन में फंसा हुआ है, कोई ऐसी सिचुएशन में फंसा है जहाँ से उसको निकालना काफ़ी ज़्यादा मुश्किल है, तो वहाँ पर HELICOPTER का सहारा काफ़ी ज़्यादा लिया जाता है। क्योंकि प्लेन्स के लिए यार हमेशा रनवे चाहिए होता है, तो इतनी ज़्यादा पॉसिबिलिटीज़ हर जगह नहीं हो पाती कि प्लेन हर जगह जाए, तो वहाँ पर HELICOPTER काफ़ी ज़्यादा काम आता है। और आर्मी में भी देख सकते हो, एंबुलेंस के रूप में और भी बहुत सारी चीज़ों में यूज़ होता है। स्पेशली स्पेशली अगर आप लोग केदारनाथ जाओ तो वहाँ पर भी आप लोगों को काफ़ी ज़्यादा हेलीकॉप्टर्स देखने को मिल जाते हैं, जो कि एक पहाड़ से दूसरे पहाड़ पर आपको बहुत ही मिनटों के अंदर लेकर के चले भी जाते हैं। तो खैर वो सब छोड़ते हैं, बात करते हैं हम इन सारे के सारे क्रैशेस के बारे में। नंबर वन क्रैश के बारे में बात करते हैं। ये क्रैश होता है उत्तराखंड के केदारनाथ में। आप सभी में से काफ़ी लोगों ने केदारनाथ की यात्रा करी होगी और आपको भी मालूम होगा कि वहाँ पे रोड्स नहीं है, पैदल ही जाना पड़ता है या फिर जानवरों का सहारा लेना पड़ता है, बट वहीं पे सबसे ज़्यादा हेल्प करता है HELICOPTER। जी हाँ दोस्तों, ये इंडियन एयरफोर्स का HELICOPTER रहता है, एक ट्रांसपोर्ट HELICOPTER जिसके अंदर सारा सामान भर करके एक जगह से दूसरी जगह लेके जाया जाता है। ये एम आई सेवनटीन HELICOPTER रहता है। बेसिकली इसका क्रैश हो जाता है, ये सामान लेकर के जा रहा होता है और केदारनाथ टेम्पल के जस्ट सामने जो हेलीपैड बना रहता है वहीं पर इसको लैंड करना होता है। बट होता क्या है, इसकी लैंडिंग तो एकदम प्रॉपर बिल्कुल बढ़िया होती है, बट एकदम से एक लोहे का पोल या फिर एक लोहे की मतलब गाटर टाइप की कोई चीज़ रहती है जिसमें ये HELICOPTER टकरा जाता है। जैसे ही HELICOPTER उससे टकराता है वो पूरी तरीके से अनबैलेंस हो जाता है और सीधा सीधा जाकर के क्रैश हो जाता है ज़मीन से। यहाँ पर जो ये क्रैश रहता है काफ़ी ज़्यादा भयंकर रहता है। और आप सभी को मालूम होगा कि मोस्टली जैसे अगर आप प्लेन क्रैश देख लो या फिर HELICOPTER क्रैश, तो डेफिनेटली काफ़ी बार यही होता है कि भाई उनमें तुरंत आग लगती है और उसमें ब्लास्ट हो जाता है। बट खैर यहाँ पर लोगों की किस्मत काफ़ी ज़्यादा बढ़िया रहती है, इसके अंदर जितने भी लोग बैठे रहते हैं सारे के सारे सेफ रहते हैं, बस एक बंदा जो है वो काफ़ी ज़्यादा इंजर्ड हो जाता है। जैसे ही HELICOPTER क्रैश होता है इसके अंदर से धुआँ निकलने लगता है तो सारे लोग घबरा जाते हैं, बट थोड़ी देर बाद वो धुआँ थोड़ा सा कम हो जाता है और फटाफट से लोग उनकी जान बचा करके बचा लेते हैं। नेक्स्ट नेक्स्ट नंबर टू, ये क्रैश होता है भाई बद्रीनाथ में। केदारनाथ और बद्रीनाथ ये ऐसी जगह है यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा चलना पड़ता है, मतलब बीस बीस किलोमीटर बाईस बाईस किलोमीटर की ट्रैकिंग रहती है, जिसकी वजह से काफ़ी लोग HELICOPTER में जाना पसंद करते हैं। वहीं पर ये क्रैश जो है वो हो जाता है। इस क्रैश में एक बंदे की तो ऑन द स्पॉट डेथ हो जाती है और दो लोग काफ़ी बुरी तरीके से इंजर्ड हो जाते हैं। बेसिकली होता क्या है, जैसे ही ये HELICOPTER टेक ऑफ करने की कोशिश करता है, जो इंजीनियर बंदा रहता है वो बाहर से आकर के मतलब पता नहीं क्या चीज़ चेक कर रहा होता है क्या नहीं कर रहा होता। जो HELICOPTER रहता है भाई उसके विंग्स में जो इंजीनियर है भाई वो फंस जाता है, जिससे कटने की वजह से उसकी मौत हो जाती है। और यहाँ पर राउटर ब्लेड्स जो है वो काफ़ी बुरी तरीके से क्षतिग्रस्त हो जाते हैं। यहाँ पर आप लोग HELICOPTER को भी देख सकते हो, ब्लू कलर का ये HELICOPTER रहता है और काफ़ी ज़्यादा इसके अंदर डैमेजेस आप लोगों को देखने को मिल रहे होंगे। जिसके विंग्स हैं वो पूरी तरीके से खत्म हो गए हैं। खैर यहाँ पर अच्छी गनीमत ये रहेगी क्योंकि और भी ज़्यादा लोग रहते तो वो भी हार्म हो जाते, बट ये थोड़ा सा दूर जाने के बाद ये सारा का सारा एक्सीडेंट जो ये हो जाता है। ये चॉपर जो है भाई पूरी तरीके से डिस्ट्रॉय हो गया, पूरी तरीके से खत्म हो गया है।
नेक्स्ट नंबर थ्री, ये क्रैश होता है भाई महाराष्ट्र में, जहाँ पे एक पॉलिटिशियन जो कि अपने चॉपर में बैठ करके जा रहा होता है। एग्जैक्टली होता क्या है, जैसे ही चॉपर हल्का सा टेक ऑफ करता है, मतलब हल्का सा हवा में जाता है, थोड़ा सा और ऊपर जाते ही वो एकदम से अनकंट्रोल हो जाता है, एकदम से भाई सारे के सारे कंट्रोल जो है वो खो देता है और एकदम सीधा आकर के ज़मीन पे लैंड कर जाता है। खैर यहाँ पर ये किस्मत अच्छी रहती है कि ये बहुत ज़्यादा ऊपर नहीं रहता, क्योंकि अगर बहुत ज़्यादा ऊपर रह करके नीचे गिरता तो शायद किसी की जान नहीं बचती। ये जैसे ही नीचे गिरता है भाई, एक ट्रक खड़ा रहता है साइड में, HELICOPTER के जो विंग्स है भाई वो एक ट्रक में हिट करते हैं और यहाँ पर आप देख सकते हो कि ट्रक के भी परखच्चे उड़ रखे हैं और साथ ही साथ में इस HELICOPTER के। ये क्रैश और भी भयानक हो सकता था अगर इसकी हाइट थोड़ी सी ज़्यादा होती तो शायद कोई भी इसमें नहीं बचता। खैर यहाँ पर अगर आप लोग देखोगे तो इसमें किसी को भी कोई भी इंजरीज नहीं आती, बट यहाँ पर HELICOPTER को देखोगे या फिर चॉपर को देखोगे तो वो काफ़ी बुरी तरीके से डिस्ट्रॉय हो चुका है। नेक्स्ट नंबर फोर, ये क्रैश होता है भाई कोची में, जहाँ पर लुलु ग्रुप्स के जो यूसुफ अली और उनकी वाइफ जो कि HELICOPTER में बैठ करके एक जगह से दूसरी जगह की तरफ जा रही होती हैं। एकदम से जो पायलट रहता है भाई वो देखता है कि जो कॉकपिट रहता है उसके अंदर टेक्निकल मालफंक्शन का भाई वार्निंग आने लगता है और जो HELICOPTER है वो भाई थोड़ा सा आउट ऑफ कंट्रोल जाने लगता है। यहाँ पर जो पायलट रहता है भाई वो काफ़ी ज़्यादा समझदारी दिखाता है, होपलेस नहीं हो जाता है इस सिचुएशन में कि एकदम से कहीं पे भी लैंड करा देते हैं। वो काफ़ी ज़्यादा समझदारी से काम लेता है और एक चॉपर को सबसे पहले एक जगह देखता है कि भाई कहाँ पर इस चॉपर को उतारा जा सकता है जिससे लोगों को भी कुछ ना हो और ये HELICOPTER भी सेफ लैंड कर सके। तो यहाँ पायलट रहता है वो एग्जैक्टली एक प्लॉट को देख लेता है जो कि खाली सा रहता है, सिर्फ और सिर्फ घास से भरा रहता है। वो उसको पूरा टारगेट बना लेता है कि वो वहीं पर लैंड करेगा और यहाँ पर पाँच लोग जो हैं HELICOPTER के अंदर बैठे रहते हैं और पायलट रहता है भाई अपनी काफ़ी ज़्यादा सूझबूझ और समझदारी से इस HELICOPTER को बहुत अच्छे से लैंड कर देता है। खैर यहाँ पर अगर आप लोग HELICOPTER को देखोगे तो ऐसा लग रहा है कि जिस प्लॉट में इसने उतारा है इस HELICOPTER को वहाँ पे काफ़ी ज़्यादा पानी भरा हुआ है, जो HELICOPTER वो पूरा अंदर की तरफ धंस गया है। और खैर यहाँ पर किस्मत अच्छी रहती है कि भाई किसी को भी कुछ भी नहीं होता, फटाफट से लोग जो रहते हैं आसपास के वो देखते हैं, पुलिस को कॉल करते हैं, फिर फटाफट से भाई एंबुलेंस और पुलिस वाले सारे लोग आते हैं और फटाफट से इस HELICOPTER में से सारे लोगों को रेस्क्यू करते हैं और फटाफट से हॉस्पिटल लेकर के जाते हैं। भाई यहाँ पर तो मैं पायलट की तारीफ करना चाहूँगा कि उसने इतनी समझदारी से इतना अच्छा काम किया कि पाँच लोगों की भी ज़िंदगी बचाई और खुद की भी ज़िंदगी बचाई और काफ़ी समझदारी से काम लिया। नेक्स्ट नंबर फाइव, ये क्रैश होता है भाई मुंबई में। बेसिकली इंडियन कोस्ट गार्ड का ये HELICOPTER रहता है जिसका नाम चेतक रहता है। चार क्रू मेंबर जो कि इस HELICOPTER में बैठ करके सारी चीज़ों को देख रहे होते हैं, ऑब्जर्व कर रहे होते हैं आसपास की चीज़ों को कि कोई दिक्कत तो नहीं है, कहीं कोई परेशानी तो नहीं है। तो ये सारी की सारी चीज़ें देखते देखते होता है कि जहाँ से इन्होंने टेक ऑफ किया होता है इस HELICOPTER को, उसके बीस से पच्चीस मिनट बाद एकदम से जो डैशबोर्ड रहता है भाई उसके अंदर टेक्निकल इशूज़ आने लगते हैं, काफ़ी ज़्यादा वार्निंग्स आने लगती है और ये लोग समझ जाते हैं कि और जो हेलीपैड रहता है वो काफ़ी ज़्यादा दूर रहता है और इन लोगों को ये चीज़ समझ में आ जाती है कि इन लोगों को कहीं ना कहीं क्रैश लैंडिंग करानी पड़ेगी या फिर इमरजेंसी लैंडिंग करानी पड़ेगी। तो उसकी वजह से क्या करते हैं ये लोग इमरजेंसी लैंडिंग कराने की कोशिश करते हैं। खैर यहाँ पर किस्मत काफ़ी ज़्यादा अच्छी रहती है, जो कि HELICOPTER है भाई उसमें कम डैमेजेस भी आता है और जो अंदर सारे के सारे लोग बैठे रहते हैं उनमें से किसी को इंजरीज भी नहीं आती। काफ़ी ज़्यादा बढ़िया तरीके से जो पायलट है और जो पायलट है भाई वो काफ़ी ज़्यादा अच्छे से कॉपरेट करते हैं एक दूसरे के साथ। टेक्निकल इशू आने के बावजूद भी वो HELICOPTER को काफ़ी अच्छे से सेफ लैंड कराने की कोशिश करते हैं। बट यहाँ पर अगर आप HELICOPTER को देखोगे तो थोड़ा बहुत तो यहाँ पर डैमेजेस जो है वो आप लोगों को देखने को मिल जाएँगे। यहाँ पे चारों क्रू मेंबर की जान भाई बचा ली जाती है। उसके बाद फटाफट से मतलब कॉल वॉल कर दी जाती है, इमरजेंसी कॉल की यहाँ पर ऐसी कोई सिचुएशन हो गई है और बाद में काफ़ी ज़्यादा लोग यहाँ पर आ जाते हैं उस HELICOPTER को भी रिकवर करने और साथ ही साथ में जितने भी क्रू मेंबर रहते हैं उनको। नेक्स्ट नंबर सिक्स, ये क्रैश होता है भाई अरुणाचल प्रदेश में। यहाँ पे एम आई सेवनटीन HELICOPTER जो कि क्रैश लैंड कर जाता है। होता क्या है कि जो HELICOPTER रहता है वो नॉर्मली अपने बेस पे पूरी तरीके से पहुँच ही जाता है, बट एकदम से इसमें क्या चीज़ होती है, क्या इशू आता है, ये अनबैलेंस होता है और उसके विंग्स रहते हैं भाई वो ज़मीन के काफ़ी ज़्यादा पास आ जाते हैं और एक टाइम पे इतना ज़्यादा पास आ जाते हैं कि ये पूरी ज़मीन को हिट कर देता है। इस HELICOPTER में भाई दो पायलट बैठे रहते हैं और तीन क्रू मेंबर रहते हैं। यहाँ पर अगर आप लोग HELICOPTER की हालत देखोगे तो ये काफ़ी बुरी तरीके से डिस्ट्रॉय हो गया है और आप लोगों को लग रहा होगा कि जो इसके अंदर जितने भी क्रू मेंबर थे उनकी डेथ हो गई होगी, बट खैर यहाँ पर सबकी किस्मत अच्छी रहती है कि किसी को भी इंजरीज नहीं आती। एक बंदा रहता है जिसको हल्की फुल्की इंजरीज आ जाती है, बट यहाँ पर सारे के सारे लोग जो हैं उससे बिल्कुल सेफ रहते हैं। नेक्स्ट नंबर सेवन, उत्तराखंड के केदारनाथ का ये क्रैश है जो कि एक HELICOPTER के साथ हो जाता है। आप सभी को मालूम है बद्रीनाथ केदारनाथ जाने के लिए भाई यहाँ पर HELICOPTER की सर्विसेज काफ़ी ज़्यादा अवेलेबल हैं। प्राइवेट कंपनी का ये HELICOPTER रहता है जो कि यूटी एयर्स के नाम पे। बेसिकली यहाँ पर होता क्या है, छह पैसेंजर जो कि इस HELICOPTER में बैठ करके आ रहे होते हैं। भाई ये HELICOPTER जो है वो केदारनाथ में लैंड कर रहा होता है और एकदम से HELICOPTER डगमगा जाता है। पता नहीं हवा चलने की वजह से होता है या वेदर चेंज होने की वजह से होता है, पता नहीं किस वजह से ऐसा होता है। जो HELICOPTER का टेल सेक्शन रहता है वो ज़मीन से लड़ता है और एकदम से जो HELICOPTER है वो धम से ज़मीन पे गिर जाता है। खैर यहाँ पर ऊंचाई बहुत ज़्यादा नहीं रहती है क्योंकि पायलट जो है वो ऑलरेडी इस HELICOPTER को काफ़ी ज़्यादा नीचे लेकर के आ चुका होता है, बिल्कुल ही लैंड करने वाला होता है। और यहाँ पर जैसे ही ये टकराता है भाई जो इसका टेल सेक्शन है वो काफ़ी दूर तक मतलब उड़ करके जाता है और इसके अंदर जो छः पैसेंजर रहते हैं भाई उनमें से एक आधी पैसेंजर जो को माइनर सी इंजरीज आ जाती है और जो HELICOPTER है उसका पीछे का पूरा जो विंग है भाई वो पूरी तरीके से डिस्ट्रॉय हो जाता है। और उसके बाद एक आर्मी का एक और HELICOPTER आता है जो कि इस HELICOPTER को उठा करके यहाँ से लेकर के जाता है, वो भी हवा में। आप लोग यहाँ पर इमेजेस देख सकते हैं। नेक्स्ट नंबर एट, ये क्रैश होता है तमिलनाडु में। यहाँ पे भी एम आई सेवनटीन जो HELICOPTER रहता है उसे ही यूज़ किया जा रहा होता है। कुन्नूर में ये क्रैश होता है। बेसिकली इंडियन एयरफोर्स के जो जनरल बिपिन रावत रहते हैं वो और उनकी वाइफ जो है वो लोग और लगभग ग्यारह क्रू मेंबर जो कि इनके साथ जा रहे होते हैं, जिनमें कुछ जवान कुछ ऑफिसर्स भी रहते हैं। बेसिकली ये लोग जा रहे होते हैं इंडियन एयरफोर्स का ही कुछ इवेंट सा रहता है, उसके लिए अपनी डेस्टिनेशन की तरफ जा रहे होते हैं और मुश्किल से पाँच मिनट का रास्ता बचा रहता है, मतलब सोलह किलोमीटर का डिस्टेंस और बाकी रह जाता है। पाँच मिनट में ये लोग वहाँ पर पहुँच जाते, बट डेस्टिनेशन से सोलह किलोमीटर पहले ही इनके HELICOPTER में पता नहीं क्या इशू आता है, हवा में ही इसमें आग लग जाती है और जो इसमें पायलट रहता है, जो को पायलट रहता है, वो काफ़ी ज़्यादा कंट्रोल करने की कोशिश करते हैं, बट एंड टू एंड भाई जो HELICOPTER है वो हवा में ही पूरी तरीके से भाई आग पकड़ लेता है और सीधा आकर के क्रैश लैंड कर जाता है। इस क्रैश में भाई जितने भी लोग इस HELICOPTER के अंदर बैठे रहते हैं सबकी ऑन the spot death हो जाती है। ये जो HELICOPTER रहता है भाई आसमान में ही आग पकड़ लेता है और जैसे नीचे नीचे आता चला जाता है और एक टाइम ऐसा आता है कि ये सीधा ज़मीन पे आकर के गिर जाता है। क्रैश होता है भाई अभी एग्जैक्टली किसी ने कुछ भी नहीं बताया कि किस वजह से होता है, बट, बट हो सकता है विजिबिलिटी की वजह से या फिर कोई टेक्निकल इशू आ गया हो जिसकी वजह से ये पूरा का पूरा क्रैश हो गया। ये ये क्रैश इतना ज़्यादा खतरनाक था भाई कि मतलब देखते देखते सारे के सारा जितना भी पूरा HELICOPTER था ना वो पूरा जल करके खाक हो गया है।
नेक्स्ट नंबर नाइन, छत्तीसगढ़ के रायपुर में ये क्रैश होता है। बेसिकली एग्जैक्टली ये एयरपोर्ट पे ही होता है। होता है एक गवर्नमेंट का HELICOPTER जो कि अपने डेस्टिनेशन की तरफ जा रहा होता है, अचानक से उसके अंदर टेक्निकल इश्यूज आ जाता है। वो सबसे पास के एयरपोर्ट पे भाई कॉल करते हैं और अपने लिए इमरजेंसी लैंडिंग के लिए जगह मांगते हैं। यहाँ पर जो एयरपोर्ट रहता है भाई वो भी बिल्कुल क्लियर रहता है उनके लिए। जैसे ही ये लोग यहाँ पर पहुँचने वाले होते हैं इमरजेंसी लैंडिंग कराने के लिए, टेक्निकल इशू इतना ज़्यादा बढ़ जाता है कि ये HELICOPTER बिल्कुल भी कंट्रोल में नहीं रहता। यहाँ पर पायलट्स काफ़ी ज़्यादा कोशिश कर रहे होते हैं इस HELICOPTER को कंट्रोल करने के लिए, बट यहाँ पर कंट्रोल इतने बुरी तरीके से खो जाता है कि जैसे ही ये एयरपोर्ट पे पहुंचते हैं, जैसे ही लैंडिंग करने की कोशिश करते हैं, जो HELICOPTER है वो पूरी तरीके से अनकंट्रोल हो जाता है और सीधा आकर के ज़मीन पे गिर जाता है। और यहाँ पर आप लोग खुद अंदाज़ा लगा सकते हो, एक कागज़ के टुकड़े की तरह भाई ये पूरी तरीके से मुड़ गया है। यहाँ पर अगर आप लोग देखोगे तो ऐसा लग रहा है जैसे किसी ने अपने हाथों से किसी पेपर को क्रश करके फेंक रखा हो। इस क्रैश में भाई जो पायलट और को पायलट रहते हैं उन दोनों की ही डेथ हो जाती है। एक बंदे की तो ऑन the spot death हो जाती है, जो दूसरा बंदा रहता है उसे हॉस्पिटल ले जाते ले जाते उसको मृत घोषित कर दिया जाता है। ये HELICOPTER जो है यहाँ पर सीधा ना गिर करके कहीं और या फिर किसी और प्लेन में जाकर के भिड़ जाता है या फिर कुछ भी ऐसा हो सकता था, तो वो नज़ारा काफ़ी ज़्यादा भयानक होता। नेक्स्ट नंबर टेन, जम्मू कश्मीर का ये क्रैश है जब दो आर्मी के पायलट्स एक HELICOPTER में बैठ के जा रहे होते हैं। रंजीत सागर डैम के ऊपर से वो लोग निकल रहे होते हैं, एकदम से HELICOPTER में टेक्निकल इशू आता है। क्या होता है, जो HELICOPTER है वो भाई धीरे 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 नीचे आने लगता है। ये लोग काफ़ी ज़्यादा चीज़ों को समझने की कोशिश करते हैं बट कुछ भी नहीं होता। एट the last ये लोग सीधा सीधा HELICOPTER को लेकर के नीचे गिर जाते हैं। खैर यहाँ पर जब ये लोग गिरते हैं तो हाइट बहुत ज़्यादा ऊंची नहीं रहती, बट यहाँ पर आप लोग HELICOPTER को देखोगे तो यहाँ पे भी आपको काफ़ी ज़्यादा डैमेजेस देखने को मिल रहा होगा और ये जो दोनों ही पायलट्स रहते हैं वो काफ़ी बुरी तरीके से सीरियसली इंजर्ड भी हो जाते हैं। यहाँ पर अगर आप लोग देखोगे तो ये पूरी तरीके से एक हार्ड लैंडिंग थी, मतलब बिल्कुल भी पता नहीं था इन लोगों को एकदम से HELICOPTER में क्या हो गया क्या नहीं हो गया। तो मतलब यही था आज का वीडियो गाइस। आप लोगों को वीडियो देख करके क्या चीज़ें समझ में आई आप मुझे ज़रूर कमेंट बॉक्स में बताना। बाकी भाई मैंने तो कभी ज़िंदगी में HELICOPTER का एक्सपीरियंस नहीं किया या फिर प्लेन का एक्सपीरियंस नहीं किया है, कैसा होता है कैसा नहीं। क्या आप लोगों के साथ कभी ऐसी सिचुएशन हुई है, अगर आप लोग प्लेन में जाओ या फिर HELICOPTER में गए हो तो आप लोगों के साथ ऐसा कोई सिचुएशन हुआ है कि एकदम से जो HELICOPTER है वो अनकंट्रोल हो गया हो, काफ़ी मुश्किल से पायलट ने उसे कंट्रोल में किया हो, या फिर ऐसी कोई भी सिचुएशन, तो आप मुझे ज़रूर कमेंट बॉक्स में बताना। बाकी अगर आप लोगों को किसी और टॉपिक पे वीडियो चाहिए तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं, और टॉपिक का पार्ट टू चाहिए तो भी आप लोग मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। मैं पूरी कोशिश करूंगा आप लोगों के लिए वीडियो बनाने की।